Swami Prasad Maurya बिन पेंदी की लोटा है, क्योंकि ये जब बसपा में थे तो इनको गौरी और गणेश के पूजा से इतराज था, और जब वहां से हकाले गए और जब भाजपा में आए तो यही Swami Prasad Maurya गौरी और गणेश का पूजन भी किए, रामचरितमानस का पाठ भी किए और जय श्री राम का नारा भी लगाए। और जब इनका अपना स्वार्थ नहीं सिद्ध हुआ तो यहां से भी जब हटे तो सपा का दामन इन्होंने थाम लिया। और उस समय जब भारतीय जनता पार्टी में थे तो यही Swami Prasad Maurya अखिलेश यादव को लेकर कहते थे कि सबसे भ्रष्ट नेता अगर कोई है तो अखिलेश यादव जी हैं। और आज इस सपा में जाने के बाद इनको रामचरितमानस का पाठ और गौरी गणेश और भगवान प्रभु श्री राम से और लक्ष्मण जी से इनको विरोध है, क्योंकि जिस पार्टी में है इनको जुमे का नमाज याद आता है और इनको हलाला याद आता है, क्योंकि उस पर कोई ये टिप्पणी नहीं कर सकते क्योंकि वहां से भी हकाले जाएंगे।